प्रिंट्स देखिए आज का धोती बिल्कुल ही अलग तरीके से बनाया गया है यह बिंगॉली स्टाइल का धोती है बिंगॉली नीवियर्स आने वाले हैं तो इसलिए बिंगॉली नीवियर्स स्पेशल धोती गयाज यह धोती सभी सैज के लड़ो गुपाल जी के लिए बनाया जा सकते हैं पर आज मैं बनाई हूँ 6,7 और 8 नमबर लड़ो गुपाल के लिए और मैं अपने लड़ो गुपाल को पहनाऊंगी तो वो वीडियो भी मैं आप लोगों के शाप में सेर करूंगी अगर मेरी चैनल पर नए है तो वेलकम फ्रेंड्स मेरी चैनल को लाइक के लिए आइडियाज में है आप सभी लोगों को बहुत बहुत स्वागत है करें बहुत बहुत कमेंट करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें और फ्रेंड्स फेब्रिक का क्लोज सैट का कॉर्णर से मुझे मार्क करते हुए यहां पर मार्क लगानी है मुझे मैं ले रही हुए यहाँ पर 5.5 इंच और इस तरह से मैं मार्क करते हुए पूरे राउंड सेप मैं डालूंगी फ्रेंट से दोती आप सभी साइज के लड़ो गुपाल जी के लिए बना सकते हैं अब बनाना इसे आसान है और बेगनर्स लोग भी बना सकते हैं सिर्फ एक राउंड कट से ही बन जाते हैं राउंड सेप का मार्क हो जाने के बाद फ्रेंट से इसे कट करनी है मैं फ्रेंट बहुत ही एक्साइटेड हूं कब अपमें लड़ो बोपाल जी को यह धोती परनाऊंगी और यह वीडियो कब मैं आप लोगों को शेयर करूंगी गाईज अब फैब्रिक कट करने के बाद यहाँ पर 11 इंच बाई 11 इंच फैब्रिक हुए है अब इसके बीच से बिलकुल बराबर से मुझे कट कर लेनी है अब इन दोनों पीस को मुझे फोल कर लेनी है गाईज आप लोग भी एद होती अपने लड़ो बोपाल के लिए जरूर ट्राइ करें अब मैं कॉटन का मैरून कलर का फैब्रिक ले रही हूँ जिसे चौड़ाई है वन इंच और लंबाई है 11.5 इंच इसका दो पीस में ले रही हूँ अब फ्रेंड्स देखिए यह जो राउन तरफ है इसको मैं प्लीट लगाऊंगी वहाँ पर और यह जो मैरून फैब्रिक मैं ले हूँ इससे मैं दोनों साइट पाइपिन लगानी है मुझे दोनों पीस में मुझे सेम करनी है देखिए गायज मैं इस तरह से बना कर दिखा रही हूँ मैरून फब्रिक को मैं स्टीच की हूँ उसके बाद मैं उपर से एक प्लेट लगाई हूँ देखिए दोनों पीस कंप्लीट है अब मुझे क्या करनी है धोती का जो बिल्कूल सेंटर है यहां पर मुझे एक प्लेट डालनी है और इस साइट से मुझे एक प्लेट डालनी है और इस साइट से मुझे एक प्लेट डालनी है इस तरह से मैं दोनों धोती को तयार करते हू देखिए प्लीट डालने के बाद प्रेंट भिल्कूल इसतर से बनकर तयार हुए हैं दोनों भिल्कूल बराबर हैं और ये प्लीट डालने के बाद 4.5 इंच प्रेंट्स देखिए मैं सेम यहां पर रस्तर का फैबरिक ले रहे हैं हुआट वाला जो 5 इंटू 5 इंच है दोनों तरफ से अब इससे मुझे बनानी है बच्पन में जो हम लोग फेपर से पंखे बनाते थे हैं बिल्कू लूज तरह से चोटा-चोटा प्लीट बनाते हुए पंखे के तरह बनानी है और गाइज मैं यहाँ पर एक मेरून कलर का फैबरिक ले रही हूँ जो की वन इंच और फाइब इंच इसके लंबाई है उससे मैं पाइब डालूंगी गाइज अगर आप लोगों को यह धोती का वीडियो जड़ा भी पसंद आए तो बहुत बहुत लाइक, शेयर, कमेंट करें और सब्सक्राइब करना बिल्कूल भी ना भूलें फ्रेंड्स दोती में जो मैं लेस लगाई हूं इस सेंटर में मैं वही लेस यहां पर स्टीच करनी है मुझे और तू इंच दोनों दोती को एटच करूंगी और वहां पर मुझे इससे बीच में बिल्कूल सेंटर करते हुए दो इंच स्टीच कर देनी है देखिए फ्रेंज मैं पहले धोती को स्टीच कर ली हूँ अब देखिए मैं इस पंके के तरह बनाई हूँ देखिए कितना सुन्दर लग रहा है मैं उसे भी रेडी कर चुकी हूँ अब मुझे यहाँ पर स्टीच करनी है टू इंच उसके बाद दिखाती है देखिए फ्रेंज बनने के बाद बिल्कुल इस तरह से लग रहे हैं कितने क्यूप से धोती लग रहा है और अब यह देखिए बिल्कुल दो इंच है गाइज मैं वही मेरूं सें फैब्रिक ले रहे हूं कॉटन का जो वन इंच चौरा है और इसकी लंबाई है एटी नेंज इस फैब्रिक से मुझे कमर की पट्टी और डोरी दोनों एक साथ बनानी है देखिए फ्रेंज बनने के बाद बिल्कुल यह धोती रेडी है रेडी हो चुका है और बनने के बाद देखी कितना सुम्दर लग रहा है कितना क्यूट सा धोती लग रहा है लग रहा है मेकब अपने काना जी को पहनाओंगी प्रेंज अगर आपनों को ये वीडियो जड़ा भी पसंद आया तो प्रीज लाइक करें और सब्स्राइब परना ना भूलें तब तक के लेटा ड़कुलें